हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? गाइस, pdisk अपने यूज़र्स के लिए एक नया अपडेट लेकर आया है जिससे आप अपने कंटेंट को कैटेगराइज कर सकते हैं। जैसा कि आप pdisk पे देखते होंगे कि आपका सारा कंटेंट एक ही जगह पर रहता था, जिसकी वजह से उसे ढूंढना और शेयर करना काफ़ी मुश्किल हो जाता था। pdisk के इस नए फोल्डर ऑप्शन के अपडेट से आप अपने कंटेंट को कैटेगराइज कर सकते हैं। इसमें आप कैटेगरी वाइज फोल्डर बना के अपना कंटेंट सेव कर सकते हैं। जैसा कि आप अपने फ़ोन में कैटेगरी वाइज फोल्डर बनाते हैं, जैसे फ्रेंड्स के फ़ोटोज़ हो गए या फैमिली फ़ोटोज़ अलग या वीडियोज़ अलग, स्क्रीनशॉट्स अलग, वैसे ही pdisk के इस फोल्डर ऑप्शन से आप अपने pdisk के कंटेंट को फोल्डर वाइज कैटेगराइज कर सकते हैं। इससे आप कैटेगरी वाइज फोल्डर बना के, जैसे कि किस फोल्डर में मूवीज़ रखना है या किस फोल्डर में वेब सीरीज़ रखना है, या अलग-अलग फोल्डर बना के Bollywood movies, Hollywood movies, web series अलग-अलग फोल्डर बना के सेव कर सकते हैं। हालांकि ये फोल्डर फीचर अभी सिर्फ डेस्कटॉप वर्जन में ही अवेलेबल है, तो आप अगर मोबाइल से pdisk यूज़ करते हैं तो तो डेस्कटॉप साइट वर्जन लगाकर इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको इस फोल्डर फीचर को कैसे यूज़ करना है इस बारे में भी बता देता हूँ। आपको अपना pdisk account ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद माई वीडियोस पे क्लिक करना है। माई वीडियोस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक क्रिएट फोल्डर का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपली आपको उस पर क्लिक कर लेना है और जिस भी नाम से आप फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं उस फोल्डर का नाम दे देना है। मैं यहाँ पे बॉलीवुड मूवीज़ का एक फोल्डर बना लेता हूँ। क्रिएट फोल्डर पे क्लिक कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं आपका बॉलीवुड मूवीज़ का फोल्डर क्रिएट हो चुका है। इसी तरीके से मैं दूसरा फोल्डर बना लेता हूँ। इसी तरीके से मैं दूसरा हॉलीवुड मूवीज़ का फोल्डर्स बना लेता हूँ। इसी तरीके से आप जितने चाहें उतने फोल्डर बना सकते हैं और अपने कंटेंट को कैटेगराइज कर सकते हैं। इससे आपको अपने कंटेंट को ढूंढना आसान होगा उन्हें और उसे शेयर करना भी आसान होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने दो फोल्डर बना लिए हैं। अब इस फोल्डर में अपने कंटेंट को कैसे मूव करना है वो भी बता देता हूँ। जैसा कि मुझे इस कंटेंट को हॉलीवुड मूवीज़ में मूव करना है तो सिंपली आपको जिस फोल्डर में अपने कंटेंट को मूव करना है उसको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको साइड में मूव का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप मूव पे क्लिक करेंगे आपको नीचे मूव टू का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके जिस भी फोल्डर में आप उस कंटेंट को मूव करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट कर लेना है। मैं हॉलीवुड मूवीज़ में इस कंटेंट को शेयर करना चाहता हूँ तो मैंने हॉलीवुड मूवीज़ सिलेक्ट कर लिया है और नीचे दिए गए मूव वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। हमारा कंटेंट जो है हॉलीवुड मूवीज़ वाले फोल्डर में मूव हो चुका है। मैं आपको ओपन करके भी दिखा देता हूँ।
जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इस कंटेंट को हॉलीवुड मूवीज़ वाले फोल्डर में मूव किया था, तो वो कंटेंट मुझे यहाँ पे दिख रहा है। अभी मैंने एक ही कंटेंट मूव किया है तो इसलिए मुझे एक ही कंटेंट दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से आप अपने सारे कंटेंट को कैटेगरी वाइज डिवाइड कर सकते हैं। इससे आपको अपने कंटेंट को ढूँढने में काफ़ी हेल्प मिलेगी और शेयर करने में भी काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो गाइज़ ये था pdisk का नया अपडेट। मुझे तो ये अपडेट काफ़ी अच्छा लगा। आपको कैसा लगा मुझे comment में बताइए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कीजिए। Bye guys, take care.